वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। भाइयों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। दोस्तों, Ragini tiwari जी का एक बयान, एक उनका वीडियो वायरल हो रहा है आ, सोशल मीडिया के ऊपर। हाँ, आप सबने देखा होगा। उसमें वो कह रहे हैं कि अगर जैसे हमने जाफराबाद बनाया था शाहीन बाग में के टाइम पर जब दिल्ली में दंगे हुए थे, तो Ragini tiwari जी ने उस टाइम भी पर भी ऐसा एक बयान दिया था। तो उनका जो बयान था वो ऐसे था जैसे आग के अंदर कोई घी डालता है। अभी भी उन्होंने एक बयान दिया है, एक बार आप सुन लें, जिन भाइयों ने नहीं सुना है वो भी एक बार जान लें उन्होंने क्या बोला है।
बहन समेत जानकी धाम की सारी बहनों को मैं कह रही हूं जो सत्रह तारीख को तैयारी करिए। अगर किसान आंदोलन से सरकार मुक्त नहीं कराती है किसानों से दिल्ली को, तो फिर से जाफराबाद Ragini tiwari बनाएगी और जो जो होगा उसकी जिम्मेदार केंद्र और राज्य सरकार होगी, दिल्ली पुलिस होगी। जय श्री राम, हे भारत के राष्ट्रवादी हो, सत्रह को Ragini tiwari का साथ दीजिए। हम तो निपट ही लेंगे किसान आंदोलन से, मैं खाली करा ही दूंगी। जय जनक जननी जानकी, जय जगत जननी जानकी, जय पुनौरा धाम, जय श्री राम, वंदे मातरम। किसान आंदोलन के आड़ में जो साजिश हो रही है उसके लिए सत्रह सोलह तारीख तक नहीं अगर, अ, हटी तो सत्रह को Ragini tiwari खाली कर।
रागिनी जी कह रही है कि जाफराबाद में जो हमने किया था वैसा अब हम जो किसान बैठे हुए हैं वहाँ पर वहाँ जाके करने वाले हैं। तो मैं रागिनी जी से बहुत हम्बल होके मैं उनसे सिर्फ दो बातें बोलना आ, मैं चाहता हूँ उनको। ठीक है, उनका जो मन है वो कह रहे हैं वो अपने दिल की तमन्ना पूरी कर लें, लेकिन पहले वो मेरी दो बात समझ लें। पहली बात तो ये है कि मैं चाहता हूँ कि रागिनी जी, एक बार आपने जो बोला है कि हमारी मंडली है, जो हमारा ग्रुप है वो जाएगा, वो खाली आ, वो आ, जो जहाँ पर किसान बैठे हुए हैं उनसे वो जगह खाली हम लोग देख लेंगे, उसके बाद जो होगा देखी जाएगी, जैसा उन्होंने बयान दिया। तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि आप वहाँ पे जाइए, अपनी मंडी जो आपकी मंडली है उनको लेकर वहाँ पर रुकिए, दो दिन आप वहाँ पे रहिए। जो वहाँ पर अस्सी नब्बे साल के बुज़ुर्ग बैठे हुए हैं, जो वहाँ पर दस दस साल के बच्चे बैठे हुए हैं, आप उनसे सवाल करिए कि क्या कारण है कि वो लोग बुज़ुर्ग और बच्चे उनको अपना घर बार छोड़ के इतनी ठंड के अंदर यहाँ पे उनको रुकने में क्या स्वाद आ रहा है, उनको क्या ऐसा क्या मिल रहा है कि वो लोग यहाँ पे ठहर रहे हैं आके। आप दो दिन वहाँ पे ठहरिए, अगर उसके बाद भी आपको समझ में नहीं आता है कि किसान क्यों परेशान है, तो उसके बाद जैसे आपने अपनी मर्ज़ी दिखाई है कि हम ये करेंगे वो करेंगे, तो फिर अगर आपने ठान ही लिया है तो उसके अंदर भी मैं आपको एक एडवाइस करना चाहता हूँ एक छोटे भाई होने के नाते कि शाहीन बाग में जब आपने बयान दिया था ना, तो उसके बाद आप अपना बयान दे के और हिंसा भड़का के आप रफू चक्कर हो गई थी। यहाँ पर ना ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर भागने का रास्ता नहीं, मतलब बहुत मुश्किल हो जाएगी, भागने का रास्ता नहीं मिलेगा। जो आपकी मंडली है, अगर वो प्यार और सद्भावना से वहाँ पर जाए, उनसे बात करे, उनका जी आयानु, उनका मोस्ट वेलकम है। लेकिन अगर वो फसाद करने के लिए वहाँ पे जा रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इसको ना शाहीन बाग आ, समझने की भूल ना करें, क्योंकि वहाँ पर तो आप लोग भाग गए थे दंगा आ, अपना काम करके और जहर घोल के आप लोग तो वहाँ से आ, निकल लिए थे, रफू चक्कर हो गए थे। यहाँ पर भागने का रास्ता नहीं मिलेगा, मुश्किल हो जाएगी बहुत ज़्यादा। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि सबसे पहले तो मैं आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वहाँ पर जाइए, किसानों के साथ उनकी बात सुनिए, समझिए वो क्यों परेशान है, ऐसे कौन से कानून है जिसके कारण पंजाब के 80-90 साल के बुज़ुर्गों को अपना घर बार छोड़ के इतनी ठंड के अंदर सड़कों पे रहने पे वो मजबूर हो रहे हैं, वो दुखी हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। उसके बाद भी अगर आपको लगता है कि नहीं ये लोग गलत हैं, तो फिर आपके मन में जो आप सोच के जा रही हैं, आप जो चाहती हैं, मैं चाहूँगा कि आप उसको ट्राई कर लें। क्या पता आपकी आत्मा को, आपके दिमाग को, आपके मन को वहाँ से संतुष्टि प्राप्त हो जाए। तो कुल मिला के बात यह है कि हमारा तो वो है जो आए सो राजी जाए। आप आएंगी मोस्ट वेलकम है, आप प्यार लेके आएंगी तो आपको वैसा ट्रीटमेंट मिलेगा। अगर आप नफ़रत लेके आएंगी तो उसका मरहम भी है हमारे पास में। जैसे भी आप चाहेंगी, प्यार के बदले प्यार है, कांटों के बदले कांटे हैं, फूल के बदले फूल हैं। तो आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि कृपया करके देश की का जो भाईचारा है उसमें फूट ना डालें, क्योंकि आज नहीं कल नहीं, ये जो आग आप लगा रही हैं इसके अंदर आप भी जलेंगी, ये बात पक्की है। अहंकार जो होता है ना, वो बड़ों बड़े को ख़त्म कर देता है। रावण को भी यही अहंकार था कि मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, मैं बहुत बलशाली हूँ। हिरण्यकश्यप को भी यही अहंकार था, कंस को भी यही अभिमान था। लेकिन क्या हुआ, उनके ख़ानदान मिट गए, उनका वंश मिट गया। आज लोग उनके ऊपर थूकते हैं जो उन्होंने कारनामे किए अपने अहंकार के अंदर रहते हुए। तो अगर आप आती हैं तो आपका मोस्ट वेलकम है, आप फूल लेके आएँ। एक फूल लेके आएंगी तो आपको पूरा गुलदस्ता वहाँ से मिलेगा। अगर आप एक कांटा लेके आएंगी तो उनके पास ट्रैक्टर भरे हुए हैं वहाँ पे। सत श्री अकाल, जय जवान जय किसान, सत्यमेव जयते। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।